जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज के क्लास में हम सीखेंगे tally prime में सीरियल नंबर यूनिक कैसे ऐड करें। जो सीरियल नंबर होता है वो by default one two three four ऐसे मिलता है आपको, लेकिन आप यूनिक सीरियल नंबर देना चाहते हैं tally prime में तो वो कैसे दे पाएंगे। तो आइए अपने इनवॉइस में यूनिक सीरियल नंबर देना सीखें। सबसे पहले हम tally को ओपन कर लेते हैं। ये मेरा tally prime है। हम क्रिएट बटन पे जाएंगे और इंटर करके एक बिल्कुल नया कंपनी बना लेते हैं। कंपनी हम एबीसी के नाम से बना लेते हैं। इंटर स्टेट हम बिहार लेते हैं और इसे फाइनेंशियल ईयर एक चार दो हज़ार चौबीस रख करके सेव कर लेते हैं, यानी इंटर करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। एक्सेप्ट करने के बाद कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली का मैसेज आपको दिखाई देगा और यहाँ पे अपने फीचर्स दिखाई देंगे जो अपने बिजनेस के नीड के हिसाब से इसको यस या नो किया जा सकता है। तो हमें इसमें फ़िलहाल कुछ नहीं करना है, तो हम कंट्रोल और ए बटन को प्रेस करेंगे तो ये डायरेक्टली सेव हो जाएगा। अब मेरे पास कंपनी एबीसी नाम से बन चुकी है। अगर हम अभी वर्क करना चाहते हैं तो यहाँ से हम वाउचर में जाएंगे और सेल्स बटन पे जाकर के क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे सीरियल नंबर कैसे दिखा रहा है, नंबर वन दिखा रहा है। जो आपके इनवॉइस का बिलिंग यही आएगा, नंबर वन, यूनिक नहीं आएगा। तो हम चाहते हैं इसे कुछ यूनिक बनाए जो अपने कंपनी के साथ और फाइनेंशियल ईयर के साथ अटैच करके दे। तो चलिए देखते हैं। हम बैक जाएंगे गेटवे ऑफ tally में, हमें जाना है अल्टर में। अल्टर में जाने के बाद जाना है वाउचर टाइप में। वाउचर टाइप में जाने के बाद आपको सेल्स वाले बिल को सेलेक्ट करना है। सेल्स बिल को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा मेथड फॉर वाउचर नंबरिंग, ये ऑटोमेटिक रहेगा। इंटर करेंगे तो नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा यूज एडवांस कॉन्फ़िगरेशन, इस ऑप्शन को यस करना है और इंटर करना है। अब यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा स्टार्टिंग नंबर क्या रहेगा, तो एक रहेगा। विड्थ नंबर का कितना रखना चाहते हैं, मतलब नंबर का कितना विड्थ रखेंगे, तो एक ही डिजिट रखते हैं हम। इंटर करने के बाद यहाँ से देखेंगे अप्लीकेबल फ्रॉम, किस दिन से आप अप्लाई करना चाहते हैं, तो एक चार दो हज़ार चौबीस से। स्टार्टिंग नंबर क्या रहेगा आपका, तो एक रहेगा। मतलब पार्टिकुलर्स, मतलब कैसे इस पीरियड में कैसे बांटना चाहेंगे आप, मतलब डेली आपका बिलिंग करें तो एक नंबर से आज जैसे बिलिंग कर लिए एक से सौ तक, तो कल फिर से एक से शुरू हो जाए, या मंथली करना चाहते हैं कि एक मंथ तक जो भी बिलिंग हुआ वो चलता गया चलता गया और एक मंथ के बाद फिर एक से हो जाए, तो हम इसे ईयरली रखते हैं कि एक साल तक बिलिंग होगा वो होता रहेगा। जैसे एक से लेकर के अगर दस हज़ार तक हुआ बिलिंग तो एक साल में होता रहेगा। जैसे एक साल फाइनेंशियल ईयर क्लोज होगा वैसे फिर से आपका सीरियल स्टार्टिंग एक से हो जाएगा। तो हम इसे एक ईयर रखते हैं। फिर से यहाँ पे डेट डाल लेते हैं एक तारीख। अब यहाँ पे आप कैसा डिज़ाइन प्रीफिक्स डिटेल्स में देना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे मान लिया जाए लिख देते हैं आई आई सी टी, आई आई सी टी, अब लिख देते हैं और जीरो जीरो यहाँ पे दे देते हैं। ये मेरा डिज़ाइन रहेगा फर्स्ट टाइम का। उसके बाद टैब देते हैं, अगले में जाते हैं और अप्लीकेबल फ्रॉम फिर से एक तारीख देते हैं और सुफिक्स डिटेल्स इसमें देते हैं, मतलब लास्ट में क्या रहेगा आपका, तो लास्ट में हम रखेंगे यहाँ पे एक अब लिख देते हैं 2024 और 25, ये फाइनेंशियल ईयर, और इंटर करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। बस इतना काम कर लेना है तो स्केप से बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको वाउचर में जाना है, इंटर करना है और सेल्स वाले बिल को देखेंगे तो देखिए I I C T oblique zero zero one oblique दो हज़ार चौबीस पच्चीस, ये आपका सीरियल नंबर हो गया। मान लिया जाए हम बिलिंग करते हैं तो कैश यहाँ डाल लेते हैं और इंटर कर लेते हैं। इंटर करने के बाद नीचे आते हैं तो सेल्स का लेजर डाल लेते हैं। तो सेल्स का लेजर बनाना पड़ेगा क्योंकि न्यू कंपनी है, तो क्रिएट में जा कर के बना लीजिए सेल्स। सेल्स का लेजर अंडर जाएगा सेल्स अकाउंट में, तो यहाँ से सेल्स अकाउंट डाल लीजिए और इसे एक्सेप्ट कर लीजिए नॉर्मली। अब एक्सेप्ट करने के बाद नेम ऑफ आइटम, तो क्रिएट ऑप्शन में जाके एक बना लेते हैं, जैसे माउस के नाम से। प्राइमरी नॉट अप्लीकेबल, यूनिट में हम यहाँ से पीस डाल लेते हैं, P C S enter P I E C E S और एक्सेप्ट कर लेते हैं। और कुछ चेंजिंग नहीं करेंगे। क्वांटिटी 100 पीस, रेट 200 के रेट से इंटर करेंगे तो इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। जैसे हम एक्सेप्ट करेंगे वैसे आप यहाँ देखिएगा सीरियल नंबर ऑटोमेटिक टू हो जाएगा। देखिए सीरियल नंबर ऑटोमेटिक टू। अगर आप इसका बिलिंग भी देखना चाहते हैं तो डिस्प्ले में जाएंगे, डे बुक, सेल्स, सेल्स को सेलेक्ट करके इंटर करेंगे और अल्ट और पी बटन प्रेस करेंगे फॉर प्रिंट के लिए। करंट ऑप्शन को चूज करेंगे, यहाँ से प्रीव्यू को चूज करेंगे तो ये आपका बिलिंग होगा। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं तो देखिए आपका invoice number I I C T oblique zero zero one oblique दो हज़ार चौबीस पच्चीस, बहुत ही सुंदर सा invoice number आया। लेकिन अगर आप ये नहीं सेट करते तो यहाँ invoice number में सिर्फ एक लिखा हुआ आता। तो इस तरह से आप अपने कंपनी के नाम से या कंपनी के कोई भी इंफॉर्मेशन के हिसाब से आप अपने इनवॉइस को सेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो घर बैठे कंप्यूटर सीखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।